Hello guys, welcome to Best Knowledge. Today is my topic five types of hepatitis. तो आज का मेरा टॉपिक है हेपेटाइटिस जो रहता है वो कितने टाइप्स का होता है, और इसके साथ मैं आप लोगों को एक चीज़ और बताना चाहूँगी, जो GNM वाले हैं उनका अभी जैसे एग्ज़ाम शुरू होने वाले हैं और एएनएम वालों के भी शुरू होने वाले हैं। जितने भी मैंने आप लोगों के साथ इंपॉर्टेंट टॉपिक शेयर किया है, जैसे कि आप लोगों के साथ मैंने साइकोलॉजी, सोशियोलॉजी, एनाटमी का शेयर किया है। Then इसके साथ मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी जैसे कि नर्सिंग फाउंडेशन का जो मेन मेन टॉपिक होंगे वही शेयर करूंगी, ताकि आप लोगों को एग्ज़ाम में कोई भी प्रॉब्लम ना आए। तो चलिए सबसे पहले हम जानेंगे हेपेटाइटिस कितने टाइप्स का होता है। हेपेटाइटिस फाइव टाइप्स का होता है। कौन-कौन से होते हैं? Hepatitis A, hepatitis B and hepatitis C, hepatitis D and hepatitis E. तो ये फाइव टाइप्स के होते हैं। तो इसका हम जानेंगे Causes, सिम्टम्स, राइट। तो इनमें मतलब क्या Causes होते हैं, क्यों होता है, then इसके आपको क्या-क्या सिम्टम देखने को मिलेंगे। तो चलिए सबसे पहले Hepatitis A, इसका जो Causes है, जैसे कि आपने कुछ भी ऐसा बाहर का कुछ फूड लिया और पानी पिया, जैसे कि आप कहीं ट्रैवल कर रहे हैं उस टाइम पर क्या होता है कि हम घर का बना खाना नहीं खा सकते, तो हमें अक्सर क्या होता है कि हमें होटल में जाके बाहर का स्ट्रीट फूड वगैरह हम जो भी मिलता है हम वो खा लेते हैं। उससे क्या होगा, आपका डाइजेशन ख़राब हो जाएगा। Then आपको मतलब कि Hepatitis A की भी प्रॉब्लम आ सकती है, या तो आपको सी आ सकती है या B, मतलब ये इस टाइप के कुछ प्रॉब्लम आपको क्रिएट हो सकते हैं। इसका जो आपको सिम्टम देखने को मिलेगा, आपका जो लीवर होगा उसके अंदर आपको स्वेलिंग हो जाएगी, आपको भूख भी नहीं लगेगी, आपको वोमिट जैसा भी होगा और आपको इसके अंदर फीवर भी होगा। तो ये इसके सिम्टम देखने को मिलेंगे। Then इसके बाद बात करते हैं हेपेटाइटिस B। इसका जो कारण रहता है जैसे कि इन्फेक्टेड ब्लड होता है, ठीक है, और जैसे कि कोई नीडल होती है और या फिर आपने कैसे सेक्सुअल रिलेशनशिप जैसे कि हो जाता है और उसके कारण भी हो सकता है। तो हेपेटाइटिस जो B होता है, इन्फेक्टेड ब्लड कैसे हुआ, जैसे कि आप ब्लड टेस्ट करवाने जाते हैं, अगर नर्स ने, ठीक है, अगर आपका ब्लड टेस्ट कर रहे हैं उस टाइम पे अगर उन्होंने नीडल किसी पेशेंट के पहले से यूज़ किया हुआ है ब्लड टेस्ट करने के लिए, अगर वही नीडल अगर आपका ब्लड टेस्ट करने के लिए किया जाए तो उस टाइम पर इसे हम बोलते हैं कि इन्फेक्टेड जो नीडल होती है वो ब्लड में जब जाती है तो इन्फेक्ट कर देती है आपके ब्लड को, ठीक है, इससे इन्फेक्शन हो सकता है। तो इसमें क्या होगा, हेपेटाइटिस B होने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। अब बात करते हैं इसके सिम्टम। सिम्टम क्या होंगे इसमें, आपका स्टमक पेन होगा, आपकी स्किन का कलर भी येलो हो जाएगा, आपको वोमिट होगी, आपको थकान भी होगी। अब बात करते हैं हेपेटाइटिस C।
इसका जो कॉजेज़ रहता है, जैसे कि आप टैटू गुदवाते हैं, ठीक है, टैटू गुदवाने पर भी क्या होगा, उस टाइम पर भी इसके कॉजेज़ हो सकता है, ठीक है। नीडल अंदर जाती है तो कोई ना कुछ तो मतलब इन्फेक्ट तो करेगी कहीं ना कहीं बॉडी पर। और जैसे कि आपने आ, मतलब कि ब्लड की कमी हो जाती है तो क्या होता है कि हम ब्लड चढ़वाते हैं तो उस टाइम पर क्या होता है, अगर वो ब्लड अच्छे से आ, मतलब उसे फ़िल्टर नहीं किया गया है या फिर उसे मतलब अच्छे सेफ़ जगह पे ना रख करके कई टाइम का पुराना हो गया हो तो उस टाइम पर अगर वो ब्लड चढ़ा दिया जाए तो भी आपको मतलब कि प्रॉब्लम आ सकती है हेपेटाइटिस सी की। और इसमें इन्फेक्टेड सुई लगाने से भी होता है, यानी कि जो इन्फेक्टेड सुई, जैसे कि मैंने आपको बताया, अगर किसी पेशेंट को पहले से वो नीडल यूज़ की गई है और वही नीडल अगर आपके ब्लड को जांचने के लिए किया जाए तो वो इन्फेक्टेड नीडल होती है, जिससे आपका ये कॉजेज़ हो सकता है हेपेटाइटिस सी का, ठीक है। और इससे यानी कि बी भी हो सकता है, सी भी हो सकता है, राइट। और इसके लक्षण आपके होंगे, आपकी स्किन का कलर येलो हो जाएगा, आपको भूख नहीं लगेगा, आप थकान महसूस करेंगे। हेपेटाइटिस डी, इसका जो कारण मेन होता है इन्फेक्टेड, यानी कि जो इन्फेक्टेड नीडल होता है उसका यूज़, जैसे कि मैंने अभी आपको बताया दूसरे की शेविंग किट का इस्तेमाल करने से भी होता है। और इसके जो आपको सिम्टम देखने को मिलेंगे, वोमिट, फीवर, पेट और जॉइंट में पेन होना, ये होता है डी, ठीक है। अब बात करते हैं हेपेटाइटिस ई, इसमें क्या होगा, इसमें जो मेन कॉजेज़ है, जैसे कि आपने कुछ भी ऐसा कंटेमिनेटेड फूड लिया हो या फिर पानी लिया हो, जैसे कि ए में बताया था मैंने आपको, वही ई में होगा। बाहर का खाना, स्ट्रीट फूड ले लिया और ओवर ईटिंग कर लिया, तो ये सब चीज़ें, जैसे मान लिया आपका पेट पहले से ख़राब, आपने बाहर का खाना लिया, स्ट्रीट फूड लिया, उससे भी आपका ये कॉजेज़ हो सकता है। और इसमें सिम्टम क्या देखने को मिलेंगे, इसमें आपको थकान होगी, आपका वेट ज़्यादा घटना शुरू हो जाएगा, ठीक है, वज़न घटना, स्किन का येलो हो जाना और आपको हल्का फीवर होना। तो ये सब क्या है, एक मतलब फाइव तरह के हेपेटाइटिस होते हैं जो कि आपको vitamin sorry hepatitis A की प्रॉब्लम आ सकती है। हर एक hepatitis A, B, C, D, E के अलग अलग कॉजेज, अलग अलग इसकी मतलब कि सिम्टम है, जो मैंने अभी आप लोगों से शेयर किया है। अगर इन फाइव हेपेटाइटिस अगर इनमें कोई प्रॉब्लम आती है, अगर इसमें से कोई भी सिम्टम देखने को मिलता है तो आप तुरंत पहचान सकते हैं कि आपको कौन से हेपेटाइटिस सी, ई या फिर डी या फिर ई बी का कोई प्रॉब्लम आया है, तो आप ये खुद भी इस चीज़ को जान सकते हैं, राइट। तो आज हम लोगों ने जाना हेपेटाइटिस कितने टाइप्स का होता है। तो आज के लिए इतना ही। Thank you for watching my video. अगर आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन चाहिए, इंपॉर्टेंट टॉपिक चाहिए, सभी मेरे चैनल पर वीडियो अवेलेबल है, तो आपको सब जितने भी क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे, important topic, previous question paper सब मेरे चैनल पर अवेलेबल है। और मेरे बीच बीच में वीडियो नहीं आती क्योंकि मैं अभी कुछ क्लासेस ले रही हूँ, जिसकी वजह से कभी वीडियो आ जाती है कभी नहीं, तो अभी कुछ टाइम मतलब वीडियो नहीं आ पा रही थी, ठीक है, तो अभी टाइम नहीं हो पा रहा था मतलब वीडियो बनाने का, जैसे कि टाइम लगता तो बना लेती थी। अब मेरी वीडियो रेगुलर आएगी, तो जो भी होगा, जैसे भी मेरे पास जो भी टॉपिक आएंगे या क्वेश्चन पेपर, जैसे कि अभी पंजाब में सभी के मतलब एग्ज़ाम हुए, अगर क्वेश्चन पेपर मेरे पास अवेलेबल होगा तो मैं आप लोगों से ज़रूर शेयर करूँगी। एंड आज के लिए इतना ही, and thank you for watching my video.